हेलो फ्रेंट्स, वल्कम टू माई चैनल आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगे काजू खाने से होने वाले फाइडे और अधिक मात्रा के सेवन से होने वाले नुकसान के बारे में फ्रेंट्स, काजू को कच्चा और रोष्ट करके दोनों तरीकों से खाया जा सकता है इसे मीठाई, हलवा और सबजियों में डाल कर भी खाया जाता है काजू में केलसियम, फाइबर, फोसफोरस, आईरन, पोटेशियम, प्रोटीन, जीन, सोडियम और मैगनेशियम जैसे पोसक तत्व पाये जाते है सुबह खाले पेट काजू खाने से हड़िया मजबूत होती है, पाचन सकती स्ट्रॉंग बनती है, यादधा स्तेज होती है खुन की कमी दूर होती है और कॉलिस्ट्रूल कम होता है काजू की तासिर गर्म होती है, इसलिए गर्मियों में इसका सेवन संबल कर करना चाहिए काजू के सेवन से पाचन तंत्र मजबूत होता है क्योंकि इन में फाइबर की अच्छी मात्रा पाई जाती है फाइबर पाचन को ठीक रखकर कब्ज और अल्सर जैसी समस्याय कम करती है काजू में मौजूद मैगनेशियम औस्टियो पोरोसिस जैसी बीमारियों की रोक्ता में मदद कर सकता है इस बीमारी में हड़िया कमजोर और नाजुक हो जाती है काजू में मौजूद मैगनेशियम रखता में मौजूद क्लूकोस को स्टेबलाइस करने में मदद करते हैं काजू में मौजूद केलसियम दातो के विकास और मजबूती बनायी रखने का काम करती है केलसियम की कमी की वज़े से दाठ तूटने से लेकर कहीं समस्याए हो सकती है काजू में मौज़ुद विटामिन E और एंटि अक्सिडेंट गुणों की वज़े से इससे स्कीन और बालों की हेल्थ भी अच्छी होती है ज़िक काजू को कच्चा खाने के वज़े विगो कर खाया जाए तो यहां कई गुना ज्यादा फाइदा देती है रोजाना चार से पांच काजू का सेवन करना चाहिए इससे अधिक मात्रा का सेवन फ्रेंट सरी को लाब के बदले नुकसान भी कर सकते है च्यादा काजू खा लेने से पेट खराब हो सकता है मोटापा बढ़ सकता है हाई बीपी और किड़नी से जुड़ी समस्याए भी हो सकती है सीर दर्द और माइग्रेन से पिड़ित लोगों को अधिक मात्रा में काजू का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें मोजुद एमिनो एस्विर्स दर्द और माइग्रेन का दर्द और बढ़ा सकते है यदि फ्रेंड्स यह जानकर यह अच्छी लगी हो तो लाइक से और सब्सक्राइब माइ चैनल थैंक्स फॉर वचिंग बाइ फ्रेंड्स